पूरे उत्तर भारत में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए कल माननीय सर्वोच्च न्यायालय में प्रदूषण की स्थिति को लेकर के उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली और केंद्र सरकार को प्रदूषण को लेकर के क्या-क्या कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, इसको लेकर के अपनी रिपोर्ट सबमिट करनी थी। कोर्ट ने काफ़ी विस्तार से इस पर सुनवाई की और उसके बाद प्रदूषण नियंत्रण से संबंधित कई अहम ऑर्डर जो है उन्होंने जारी किया। ऑर्डर आने के बाद काफ़ी डिटेल में ऑर्डर का अध्ययन करने के बाद हमने चर्चा की और आज उस ऑर्डर को दिल्ली में इम्प्लीमेंट करने के लिए हमने संबंधित माननीय मंत्रियों और अधिकारियों के साथ कई निर्देश जारी किए हैं। सबसे पहले तो मैं सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने दिल्ली के अंदर जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद और दिल्ली सरकार के कैबिनेट के निर्णय के पश्चात दिल्ली में लगाए गए कनॉट प्लेस के स्मॉग टावर को डीपीसीसी के चेयरमैन द्वारा मनमाने तरीके से बंद कर दिया गया था, उसको खोलने का निर्देश दिया। साथ ही साथ डीपीसीसी के चेयरमैन के द्वारा real time source apportionment study जो सरकार के द्वारा शुरू की गई थी उसको भी ठप कर दिया गया था, उसको भी पुनः चालू करने का और रियल टाइम डेटा जो है पब्लिक करने का जो ऑर्डर दिया है, इसके लिए तहे दिल से दिल्ली सरकार सुप्रीम कोर्ट के शुक्रगुजार है, उनको हम धन्यवाद करना चाहते हैं। पिछले एक हफ्ते से हम केंद्र सरकार से हाथ जोड़ करके विनती कर रहे थे। मैंने पत्र भी लिखा पर्यावरण मंत्री जी को कि चूंकि जो आज प्रदूषण की स्थिति है पूरे उत्तर भारत की है और जब तक ये पांचों राज्य केंद्र सरकार के साथ मिलकर के संयुक्त रूप से अपनी कार्ययोजना को बनाने में और उस कार्ययोजना को जमीनी हकीकत पहुंचाने में सक्रिय नहीं होंगे, तब तक प्रदूषण की जो स्थिति है उसको नियंत्रित करना काफी कठिन काम है। दिल्ली के अंदर हम लगातार ग्रैप वन हो, ग्रैप टू हो, ग्रैप थ्री हो, ग्रैप फोर हो, सभी ग्रैप के नियमों को सख्ती के साथ लागू कर रहे हैं। लेकिन हमारे चारों तरफ सभी सरकारें जिस तरह से उदासीन और निष्क्रियता के साथ हाथ पे हाथ रख करके बैठी हैं और जिस तरह से सेंटर गवर्नमेंट चुप्पी साध करके अपने जिम्मेदारी से पीछे हटा हुआ था, मुझे लगता है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश के बाद इनकी संयुक्त बैठकें होंगी और सभी राज्यों में इंप्लीमेंटेशन पर फोकस किया जाएगा। मैं इसके लिए भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि दिवाली आने वाली है। दिवाली के लिए पटाखों पर प्रतिबंध दिल्ली में लगाया गया। पिछले एक महीने से निरंतर इस बात के लिए मैं जोर दे रहा हूं कि जो हमारे चारों तरफ जो राज्य हैं वहां पर पटाखों पे प्रतिबंध लगाया जाए, पटाखों पे प्रतिबंध लगाया जाए, पटाखों पे प्रतिबंध लगाया जाए, लेकिन कोई न सुनने को तैयार है न कोई बोलने को तैयार है। दिल्ली सुप्रीम कोर्ट ने जो अलग-अलग दिल्ली सरकार के लिए निर्देश दिए थे उनमें से आज बैठक करके हमने निर्देश जारी किया है। उसके ऑर्डर के अनुकूल हमने पहला ऑर्डर जारी किया है कि कल तक फुल स्मॉग टावर जो है फुल कैपेसिटी में उनको स्टार्ट किया जाए। डीपीसीसी को यह निर्देश दिया गया है। उसी तरह से real time source apportionment study को किसी भी कीमत पर कल तक जो है उनका पेमेंट करके और उसको कल तक उसको चालू किया जाए। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर में ऑब्जर्वेशन दिया था कि इस समय खासतौर से जो लोकल जो आग की घटनाएं होती हैं, बायोमास बर्निंग की घटनाएं होती हैं, उस पर कार्रवाई की जाए। उसके लिए आज एमसीडी, डीपीसीसी और रेवेन्यू विभाग की 611 टीमें बनाई गई हैं और उनको कल से जो है स्पेशल ड्राइव चलाने का निर्देश दिया गया है, एंटी ओपन बर्निंग ड्राइव चलाने का, जिससे कि लोकल लेवल पे दिल्ली के अंदर जो छोटे-छोटे जगहों पे आग लगने की घटनाएं हैं उनको कंट्रोल किया जा सके।
611 टीमें।
611 टीमें।